हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका InterviewClasses में। बात करेंगे अपने ध्वनि चैप्टर के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके बारे में। इससे पहले अगर जितने भी चैप्टर अपलोड किए आपने नहीं देखे तो एग्जाम से पहले एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि हर टाइप के क्वेश्चन इसमें मेंशन है। यहाँ से ही क्वेश्चन आपके बनने वाले हैं और इसी प्रकार के आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। बाकी पेपर अपलोडेड हैं सभी, उन पे आप प्रैक्टिस करने के लिए वो खूब सारे हैं, उन पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। जितने भी न्यूमेरिकल हैं सभी चैप्टर में आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक है ना। चलिए देखते हैं अपने ध्वनि चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनके बारे में। अगला आपका जो भी एग्जाम हो, आप ये एग्ज़ाम देने के बाद, साइंस के बाद, इसका जो आपके पेपर होने के बाद आप पेपर की फ़ोटो ज़रूर भेजें अपने जो नंबर दे रखे हैं व्हाट्सएप उस पर, ठीक है ना। और उम्मीद करता हूँ आपका पेपर शानदार हो। और बाकी पेपर के लिए भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से आप तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। पहला पूछा गया है सोनार में हम उपयोग करते हैं, सोनार में हम किस प्रकार की जो ध्वनि तरंगे वो उपयोग में की जाती हैं, तो इसमें पराश्रव्य ध्वनि तरंगे उपयोग में की जाती हैं। याद रख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्षीण ध्वनि को प्रबल ध्वनि में परिवर्तित करने के लिए किस में वृद्धि करनी पड़ती है, मतलब कोई ध्वनि क्षीण है उसको मजबूत प्रबल बनाना है तो किस में चेंज करना पड़ेगा, उसके आयाम में, ठीक है ना, किस में, आयाम में। अगला है निम्नलिखित में से कौन अवश्रव्य ध्वनि सुन सकता है। अवश्रव्य ध्वनि सुनने वाला जीव है वो है अपना राइनोसोरस, यानी गेंडा सुन सकता है, ठीक है ना। और पराश्रव्य सुनने के लिए ये दो जीव बैठे ही हैं, ठीक है ना। अगला देखिए ध्वनि तरंगे होती है। ध्वनि तरंगे क्या होती हैं, यांत्रिक तरंगे होती हैं। क्या है, यांत्रिक। यांत्रिक तरंगे क्यों कहते हैं, क्योंकि इनको चलने के लिए माध्यम चाहिए, क्योंकि ध्वनि निर्वात में नहीं चल सकती। और ध्वनि की सबसे ज़्यादा स्पीड कहाँ होती है, ठोस में, फिर द्रव में, फिर गैस में, ठीक है ना। तो यांत्रिक तरंगे इसलिए कहते हैं क्योंकि इनको चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, ध्वनि का वेग सबसे अधिक किसमें होता है, ठोस में होता है, अभी बात की हमने, ठीक है ना। नेक्स्ट है ध्वनि तरंगों की परास लिखिए। परास 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच में होती है। सोनार का पूरा नाम होता है साउंड नेविगेशन एंड रेंगिंग, ठीक है ना। अगला है कि ध्वनि तरंगों को यांत्रिक तरंगे क्यों कहते हैं, क्योंकि इनके चलने के लिए, संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। सिंपल सा क्वेश्चन है। फिर हमसे प्रश्न पूछा गया है कि किसी ध्वनि स्रोत से 450 मीटर दूरी पर बैठा हुआ मनुष्य 500 हर्ट्ज की ध्वनि सुन सकता है, ठीक है, सुनता है। स्रोत से मनुष्य के पास तक पहुंचने में दो क्रमागत संपीड़नों में कितना समय अंतराल होगा, समय अंतराल निकालना है। तो बड़ा सिंपल सा है, समय अंतराल निकालने के लिए आवर्तकालीन टी निकालना है। और सूत्र आप याद रखिए कि टी बराबर एक बट्टे यू, ठीक है ना, एक बट्टे वी, और we means हो गया अपने आवृत्ति, ठीक है ना। तो अपने पास आवृत्ति पड़ा है कितना, आवृत्ति का मात्रक क्या होता है, ध्यान रखिए आवृत्ति का मात्रक भी पूछते हैं। आवृत्ति, आवृत्ति का मात्रक होता है अपने हर्ट्ज, ठीक है ना, क्या होता है, हर्ट्ज। ये इस प्रकार से इसको लिखेंगे हर्ट्ज, ठीक है ना।
ये इधर करेंगे हर्ट्स, ठीक है, तो हर्ट्स होगा। अब देखिए सिंपल सा सूत्र आपके पास चीज़ें दी हुई है, मान रख दीजिए। आपने कहा टी बराबर निकालना एक बटे यहाँ पे आवृत्ति है पाँच सौ, पाँच सौ का भाग लगाएंगे तो आपके उत्तर कितना आएगा, उत्तर आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो दो सेकेंड, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक कंसर्ट हॉल है कि छतें वक्राकार क्यों होती है? तो वक्राकार होने का विशेष रीजन होता है, आप कंसर्ट हॉल में बैठे हैं, छतें इस प्रकार की होती है, घुमावदार क्यों होती है? ताकि परावर्तन के पश्चात ध्वनि जो है हॉल के सभी भागों में पहुंच जाए, ठीक है ना, आराम से सभी को एकदम स्पष्ट सुनाई दे, इसके लिए वक्राकार छतें होती है। अगला है, किसी स्रोत की आवृत्ति सौ हर्ट्ज है, एक मिनट में कितनी बार कंपन करेगा? तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछ लिया। आपको कंपनों की कुल संख्या बतानी है तो सूत्र होता है आवृत्ति गुणा समय, ठीक है। आवृत्ति कितनी सौ है, ठीक है, और समय कितना आपने एक मिनट दे रखा है, यानी साठ सेकंड दे रखा है, यहाँ पे सेकंड लिया जाता है हमेशा ध्यान रखिए, तो गुणा किया तो छः हज़ार आंसर आ गया। अगला देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ध्वनि तरंगों के परावर्तन के दो व्यवहारिक उपयोग लिखिए। तो व्यवहारिक उपयोग क्या होता है, देखिए कि ध्वनि तरंगों मेगाफोन, लाउड स्पीकर इनमें यूज़ किया जाता है विस्तारण के रूप में ध्वनि को दूर तक पहुंचाने के लिए। स्टेथोस्कोप द्वारा हृदय की धड़कन को सुनने के लिए डॉक्टर भी इसका इस्तेमाल करते हैं। ये दो इसके व्यवहारिक यानी आम जीवन में काम आने वाले उपयोग हो गए। अनुरणन क्या है, इसे कम कैसे किया जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। अनुरणन क्या होता है, किसी बड़े हॉल की दीवारों से ध्वनि के बार बार परावर्तन होने के कारण काफ़ी समय तक बनी रहती है वो ध्वनि। मान लीजिए आप किसी कमरे में खड़े हैं तो आप जानते हैं कि कमरे में खड़े हैं तो उधर गूंज उत्पन्न होगी, ठीक है ना। आप बोलेंगे तो उसकी ध्वनि बार बार मतलब डबल सुनाई देगी, इस टाइप से होगी, ठीक है ना। उसी को हम क्या कहते हैं, कुछ समय तक उसका प्रभाव बना रहता है, उसी को हम अनुरणन कहते हैं। इसको कम करने के लिए क्या कर सकते हैं कि दीवारों और छतों पर ध्वनि अवशोषक लगाए जाए। ध्वनि अवशोषक क्या मतलब, मतलब या तो ध्वनि अवशोषक मतलब पर्दे लगा सकते हैं, इस टाइप की कुछ चीज़ें, ठीक है ना। खाली कमरे में ऐसा होता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि पनडुब्बी पर लगी एक सोनार युक्ति है, ठीक है ना। सोनार के बारे में आगे बात करेंगे हम, ठीक है। संदेश भेजती हैं, उनकी प्रतिध्वनि पाँच सेकंड पश्चात ग्रहण होती है। कहने का मतलब सिग्नल भेजे, पाँच सेकंड बाद वापस वो सिग्नल आए। यदि पनडुब्बी से वस्तु की दूरी ये है तो आप चाल की गणना तीन हज़ार छः सौ पच्चीस मीटर है, तो ध्वनि की चाल पता करिए, ठीक है ना। ध्वनि की चाल अलग-अलग चीज़ों में अलग-अलग होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो दूरी हमारे पास पड़ी, समय अपने पास पड़ा, तो ध्वनि की चाल का सूत्र क्या होता है, चाल का सूत्र सब में सेम ही होता है, चाहे चाल किसकी भी हो, दूरी बटे समय होता है, ठीक है ना, दूरी बटे समय, ठीक है ना। दूरी अपने पास पड़ी ये और समय अपने पास पड़ा पाँच सेकेंड। क्या कहा था कि ध्वनि पाँच सेकेंड बाद वापस आ जाती है, इसका मतलब एक ध्वनि गई और वापस आई, टोटल समय तो पाँच सेकंड लगा, लेकिन उसने दूरी तय कितनी की? देखो जाने के अंदर इतने मीटर दूर है कोई चीज़, तो अगर इतने मीटर ये गई तो इतने मीटर वापस आई पाँच सेकंड में, तो इसको हमने दो से गुणा कर लिया और नीचे लिख दिया पाँच, उत्तर आ गया चौदह सौ पचास मीटर प्रति सेकंड, ठीक है ना। ये हो गया आंसर ध्वनि की चाल। अगला देखिए सोनार की क्रियाविधि। सोनार की क्रियाविधि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, ये अपना लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है ना। सोनार की क्रियाविधि क्या होती है कि सोनार एक क्या है, प्रेषित और एक सूच संसूचक लगा होता है इसके अंदर, मतलब अगर कोई जहाज है इसके अंदर नीचे ऐसे लगा होता है, ये यहाँ से सिग्नल भेजता है एक तरह से, ठीक है ना। ये क्या करता है, जहाज पर लगे प्रेषित्रों द्वारा नियमित समय अंतरालों द्वारा पराश्रव्य ध्वनि, इसमें ध्वनि कौन सी इस्तेमाल होती है, पराश्रव्य से शक्तिशाली स्पंदों द्वारा या सिग्नलों को लक्ष्य तक भेजा जाता है। ये तरंगे जल में गति करती है और लक्ष्य से टकराने के बाद वापस यहीं पे आकर संसूचन करती है और उसी के संकेतों को पढ़कर फिर जानकारी हासिल की जाती है, ठीक है ना। जल में ध्वनि की चाल और पराध्वनि के प्रेषण एवं अधिग्रहण के समय को ज्ञात करने के लिए ज्ञात करके लक्ष्य की दूरी की गणना भी की जा सकती है, ठीक है ना। इस प्रकार से ये इस चैप्टर के आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खत्म हुए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक बेहतरीन ढंग से तैयारी करते रहिए। शानदार पेपर आपको यहाँ पे मिलेंगे ताकि जिन जिलों में साइंस होना बाकी वो अच्छे से एग्जाम दे पाए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। एक विशेष चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आपके एग्ज़ाम चाहे कोई भी हो, आपके हर एग्ज़ाम के लिए यहाँ पे पेपर अपलोडेड है, english के सारे ग्रामर के टॉपिक अपलोडेड हैं, वो सारे आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ठीक है ना। और जितने भी आपके पेपर हैं उन्हीं में से घूम घूम के वही क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं आप, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।